वात और कफ इन दो चीज़ों के मिलने के कारण जो सबसे बड़ी समस्या वात और कफ प्रकृति के लोगों को होती है वो ये है कि अग्नि की कमी होना, अर्थात वात भी ठंडा है, कफ भी ठंडा है, तो ऐसे लोगों को सबसे ज़्यादा ठंड से रिलेटेड समस्या या ठंडी से जुड़ी हुई बीमारियां सबसे ज़्यादा होती है, खास करके भोजन के पाचन को लेकर। वात और कफ वालों के अंदर जैसे कि हम जानते हैं कि वात के कारण अग्नि विषम होती है और कफ के कारण अग्नि मंद होती है। अब विषम और मंद अर्थात इन दोनों चीज़ों के कारण वात कफ वालों को पाचन से संबंधी समस्याएं सबसे ज़्यादा होती हैं, खास करके पेट फूलना या पेट में गैसेस बहुत होना, भूख नहीं लगना, भूख का ठीक से पाचन न होना, पेट साफ न होना या फिर अपान वायु है जो है उनकी, अर्थात जो गैसेस निकलती है नीचे से वो ज़्यादा बनना, यूरिन रुक रुक कर आना, पेट साफ होने में बहुत धीमे धीमे निकलना, जो वीर्य है वो रुक रुक कर आना। तो वात और कफ के कारण ऐसी चीज़ें जो हर चीज़ धीमे धीमे होती हैं, इस तरह की समस्याएं उन्हें ज़्यादा होती हैं। वात और कफ के शरीर में एक और ख़ास समस्या देखने मिल सकती है, वो है जकड़ाहट अर्थात स्टिफनेस। स्टिफनेस इस तरह की समस्या वात कफ वालों में ज़्यादा मिलती है, जिसे कि ज़्यादातर वात कफ वाले आपको बोलते मिलेंगे कि शरीर अकड़ गया है, कोई मसल्स में दर्द हो रहा है, कहीं घुटने में दर्द हो रहा है। इस स्टिफनेस के कारण दर्द जैसी समस्याएं वात और कफ के लोगों को ज़्यादातर होती हैं। और कुछ उनकी समस्याओं में बात करें तो वात और कफ के कारण गांठें बनना ये विशेष करके एक तकलीफ मिल सकती है, जैसे कि महिलाओं में पीसीओडी जैसी समस्याएं या फाइब्रॉइड यूटेरस जैसी समस्या या मंद अग्नि से जुड़े हुए जो खास करके रोग हैं, जैसे कि ड्राई पाइल्स, सूखा पाइल्स होना, इस तरह की समस्याएं वात और कफ के कारण ज़्यादातर मिलती हैं। तो वात कफ वालों की समस्याओं में उन्हें शरीर में ठंड लगना ये सबसे बड़ी समस्या होगी। दूसरी चीज़ दर्द, उन्हें सबसे ज़्यादा इसकी तकलीफ हुआ करेगी कि हमेशा शरीर में अकड़न अकड़न या फिर हमेशा स्टिफनेस बना रहता है, हमेशा शरीर में कुछ ना कुछ दर्द होते रहता है और मल मूत्र ये ठीक से निकलता नहीं, पसीना ठीक से आता नहीं, या फिर जिन्हें पाचन से संबंधित सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, खाना ठीक से ना हजम होना, गैसेस बहुत बनना, एक बार खा लिया तो भोजन वैसे ही पड़ा रहता है, पचने में बहुत समय लगता है, इस तरह की ज़्यादातर समस्याएं वात और कफ वाले व्यक्तियों को देखने मिलती है। तो उसके लिए क्या-क्या उपाय या किस तरह का आहार विहार अच्छा हो सकता है वो बात करते हैं। अब वात और कफ ये दोनों नेचर में ठंडे हैं और खर हैं, अर्थात खुरदुरे हैं, तो हमें ऐसी चीज़ चाहिए जो कि नेचर में गर्म हो या और वात और कफ को कम करने वाली हो और पित्त को बढ़ाने वाली हो। तो वो सारी की सारी चीज़ें वात और कफ वाले व्यक्तियों को अपने आहार विहार या अपने भोजन में विशेष करके यूज़ करना चाहिए। वैसे तो आप खा सभी चीज़ें सकते हैं, पर जो भी चीज़ें जो आपके शरीर में गर्मी पैदा करें, पाचन को सुधारें, अग्नि को बढ़ाए, ऐसी सारी चीज़ें वात और कफ इन मिक्स प्रकृति वाले लोगों के लिए आयुर्वेद में ज़्यादा अच्छी मानी गई है। जैसे कि एक एग्जाम्पल लें, हमने कई वीडियोस में आपको ऐसे कहा है कि खाने के पहले अदरक और सेंधा नमक यह मिलाकर आपको खाना चाहिए। तो वात और कफ वालों के लिए तो यह कॉम्बिनेशन विशेष करके बहुत यूज़फुल है। ऐसे लोग जिन्हें पाचन संबंधी बहुत सी समस्याएं होती हैं या जिन्हें भूख नहीं लगती, गैस बहुत बनता है, खाना पचने में बहुत ज़्यादा समय लगता है और ज़्यादातर जो भोजन है वो हजम ना होने के कारण पेट फूलना, गैस बनना, दर्द होना, ऐसी बहुत सारी तकलीफ़ें होती हैं। तो ऐसे सभी लोगों को रोज़ खाना खाने के पहले अदरक और सेंधा नमक, थोड़ा सा आप अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए, एक चुटकी सेंधा नमक डालकर इसे चबा चबा कर खाइए, अर्थात इसका मुंह में रस बनने दीजिए और फिर आप इसे खा लीजिए। क्या होगा इसे खाने से? तो आयुर्वेद में कहा गया है कि यह जो कॉम्बिनेशन है सेंधा नमक और अदरक, ये अग्नि बढ़ाने वाला है। और वात और कफ इन दोनों के पास अग्नि की कमी है, इसलिए इन्हें ज़्यादातर ये ठंडी और पाचन की समस्याएं होती हैं। तो ये दो की दोनों चीज़ें आपके अग्नि को बढ़ाएंगी, खाने में स्वाद लेकर आएगी और जीभ और गले को साफ करने वाली हैं। अदरक जैसी जितनी भी गर्म चीज़ें आप जानते हैं, जैसे कि सौंठ है या फिर जितने भी गर्म मसाले आप सभी जानते हैं, जैसे कि हल्दी है, दालचीनी है या फिर काली मिर्च है, पीपर है, वो सारे के सारे गरम मसाले वात कफ प्रकृति इनके लिए बहुत अच्छे हैं। आपके किचन में रखे जितने भी आप उष्ण गरम मसालों के नाम जानते हैं, वो सभी चीज़ें वात कफ के लिए बहुत अच्छी हैं। एक एग्जाम्पल से जैसे समझें कि अदरक के गुणों को ही देख ले तो अदरक का गुण क्या है कि वो भेदक है, अर्थात जो चीज़ें हैं उसे, जो रुकी हुई चीज़ें हैं उन्हें फोड़ के आगे निकल जाता है। वात कफ के कारण ज़्यादातर बॉडी में ऑब्स्ट्रक्शन, स्टिफनेस, रुकाव होता है, अकड़न होती है, तो अदरक उसको क्लियर करता है। अदरक तीक्ष्ण है, उष्ण है, अर्थात गर्म है, तीखा है, तो वात कफ वालों के लिए इस तरह की चीज़ें, तीखी चीज़ें उन्हें ज़्यादा अच्छी रहेंगी। साथ ही साथ अदरक सूक्ष्म है, अर्थात छोटे से छोटे स्रोतसों में जाकर काम करता है और वात और कफ इन दोनों का नाश करता है। तो आप सभी को वात कफ नाशक और पित्तवर्धक सभी आहार विशेष रूप से आपके लिए बहुत अच्छे माने गए हैं। जिसमें कि एक चीज़ हम विशेष रूप से देख सकते हैं वो है गर्म पानी। हमने एक वीडियो डाला है जिसमें फोर जी पानी ऐसे करके उसका टाइटल रखा है और उसमें आयुर्वेद में चार तरह के पानी के बारे में बताया है। तो वात और कफ के लिए गर्म पानी, हमेशा गर्म पानी पीना, गर्म पानी से स्नान करना उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। क्यों? क्योंकि वात और कफ वालों को सबसे ज़्यादा शरीर में दर्द होना या जकड़न होना, स्टिफनेस, अकड़न, इस तरह की समस्याएं आती हैं। तो गर्म पानी पीना और गर्म पानी से स्नान करना, ये दोनों चीज़ें वात और कफ का नाश करती हैं और आपके शरीर में जो दर्द है या फिर अकड़न है उसे शांत करने का काम करेगी। ऐसे में वात और कफ प्रकृति वालों के लिए तेल की चीज़ें सर्वश्रेष्ठ हम मान सकते हैं, अर्थात तेल वात और कफ को कम करने वाली चीज़ों में सर्वश्रेष्ठ है। हमने जैसे कि पहले अन्य प्रकृतियों के बारे में जाना कि वात और पित्त वालों के लिए घी एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है जिसे ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। पित्त और कफ वालों के लिए शहद एक बहुत अच्छी या उत्तम दवा है जिसे वो अपने आहार या भोजन के खान पान में ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। ऐसे ही वात और कफ प्रकृति वालों के लिए तिल या तेल के जितने भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी चीज़ें उनके लिए बहुत अच्छी हैं, क्योंकि तेल के जो आयुर्वेद में गुण कहे गए हैं वो ऐसे कहे हैं कि वो स्निग्ध, उष्ण और गुरु होते हैं और विशेष करके वात का शमन करते हैं। ये गर्म होने के कारण कफ को भी शांत करते हैं और शरीर में बल बढ़ाने का काम करते हैं। त्वचा के लिए बहुत अच्छे होते हैं और शरीर के जो अवयव हैं, शरीर के जो ऑर्गन हैं, उन्हें स्थिर करते हैं और शरीर को या पथ्य मार्ग को, जेनाइटल जो एरियाज हैं उसे शुद्ध करते हैं। और वात कफ के कारण सबसे ज़्यादा समस्याएं क्या होती हैं? एक तो है कि त्वचा का जो रंग है वो अच्छा नहीं होता वात और कफ के कारण, तो तेल मालिश करना वात और कफ के लिए एक बहुत अच्छा उपाय है। खास करके तिल और सरसों जैसे जो गर्म तेल हैं उन तेलों से मालिश करना वात कफ प्रकृति वालों के लिए बहुत अच्छे हैं। इससे उनकी त्वचा का रंग अच्छा होगा, शरीर में जो दर्द जैसी समस्याएं हैं वो कम होगी। और एक जो विशेष समस्याएं हैं कि शरीर में ठंडी बहुत लगती है, ठंड के कारण तकलीफ बहुत होती है जोड़ों में या कुछ भी जो उन्हें समस्याएं होती हैं, तो ऐसे में तेल मालिश करना बहुत उनके लिए अच्छा है। तेल के जो बने पदार्थ हैं उन्हें वो खाने उनके लिए बहुत अच्छे हैं, जैसे कि तिल या फिर तिल के जो लड्डू होते हैं वो बहुत अच्छे हैं। तिल और गुड़ का कॉम्बिनेशन वात कफ वालों के लिए एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन हम मान सकते हैं, क्योंकि गुड़ भी गर्म है नेचर में और तिल भी गर्म है नेचर में। तो तिल के पदार्थ चबा चबा कर खाना, तिल के लड्डू खाना, ये वात और कफ प्रकृति के लिए बहुत अच्छे हैं। जब आप अपना भोजन बनाएं तो उसमें गरम मसालों का प्रयोग थोड़ी ज़्यादा मात्रा में करें, ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगे। साथ ही साथ आयुर्वेद में जो स्वेदन चिकित्सा कही है, अर्थात भाप लेना, सेक करना, अब स्वेदन या फिर स्टीम या भाप के बहुत सारे प्रकार हो सकते हैं। जैसे कुछ लोग गर्मी में आग को तापते हैं अपने शरीर को गर्म रखने के लिए, कुछ लोग गर्म जल से स्नान करते हैं। तो गर्म कपड़े पहनना, गर्म पानी पीना, गर्म पानी से नहाना या फिर आग तापना, सूर्य की धूप में रहना, ये वात कफ वालों के लिए सबसे अच्छी चीज़ है। वात और कफ प्रकृति के मानसिक लक्षणों में हमने कहा था कि उन्हें डिप्रेशन जैसी समस्याएं ज़्यादातर होती हैं और वो बहुत बार कंफ्यूज रहते हैं। तो वात कफ वालों के लिए ठंडी कम करने के लिए, डिप्रेशन को कम करने के लिए सूर्य की धूप में रहना, ये उनके शरीर में गर्मी भी बढ़ाएगा और उनके वात और कफ को भी शांत करने में मदद करेगा। आयुर्वेद के जो आसव अरिष्ट कहे गए हैं विशेष करके वो वात कफ वालों के लिए बहुत अच्छे हैं, जैसे कि पुनर्नवारिष्ट या फिर द्राक्षासव, इस तरह की चीज़ें, या अभयारिष्ट, ऐसी जो जितने भी आसव अरिष्ट हैं वो वात कफ के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद कहे गए हैं। मद्यपान का आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा वर्णन है और पहले के लोग मद्यपान करते भी थे। मद्यपान आयुर्वेद में एक चिकित्सा के तौर पर उपयोग करने के लिए कहा गया है। तो ऐसे लोग जो मद्य के या फिर अल्कोहल के पूरे फ़ायदे लेना चाहते हैं पर वो नशा करना नहीं चाहते, उन चीज़ों में नहीं फंसना चाहते, तो उसके लिए हमने एक वीडियो डाला है कि दारू नहीं आसव अरिष्ट पियो इस नाम से। तो आप जाकर उस वीडियो में आसव अरिष्ट क्या होते हैं उसके बारे में पूरी डिटेल जान सकते हैं। तो अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर को दिखाकर आपके लिए कौन सा आसव या अरिष्ट बहुत अच्छा रहेगा अपनी प्रकृति के अनुसार वो आप ज़रूर लीजिए। आपके लिए तक्र, जिसे कि बटर मिल्क कहा जाता है, वो बहुत अच्छा है। खाने में उसका प्रयोग विशेष करके कीजिए क्योंकि वो भी गर्म और अग्निवर्धक है। वात कफ वालों के लिए खट्टी और नमकीन चीज़ें का प्रयोग थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा में करना उनके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है। साथ ही साथ जो वसंत ऋतुचर्या की जो भी आयुर्वेद में डाइट कही गई है, हमने एक वीडियो डाला है वसंत ऋतु के बारे में, उस वीडियो में जो भी डाइट कही गई है वो आपके लिए सभी अच्छे हैं। सभी गर्म चीज़ें आपको जो भी ध्यान आती हैं, वो चाहे तक्र हो, हींग हो, सौंठ, काली मिर्च, गुड़, गौमूत्र, तुलसी, ऐसे सारे गरम मसाले आपके लिए बहुत अच्छे हैं और उसका सेवन आप ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए अपने कफ की और वात से जुड़ी समस्याओं को कम करने के लिए। शिलाजीत एक बहुत अच्छी औषधि हो सकती है वात कफ वालों के लिए। तुलसी अगर सबसे सस्ती चीज़ आपको चाहिए चिकित्सा के लिए जो वात और कफ को कम करे और पित्त को बढ़ाए, तो तुलसी उसके लिए सर्वश्रेष्ठ है। तुलसी की चाय पीना या तुलसी का काढ़ा बनाकर पीना, तुलसी के पत्ते खाना, तुलसी का किसी भी रूप में आप प्रयोग करेंगे तो वात और कफ प्रकृति इसके लिए बहुत अच्छा है।
चूना एक बहुत उत्तम चीज़ हो सकती है वात कफ वाले लोगों के लिए, क्योंकि वो एक क्षार है और वात और कफ का शमन करता है। वात कफ वाली प्रकृति के लोगों के लिए खाने के बाद पान खाना एक बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि पान जो है उसका भी नेचर आयुर्वेद में उष्ण कहा गया है, गर्म कहा है। तो वात और कफ को जो ज़्यादातर पाचन या गैस की संबंधी समस्याएं होती हैं, भूख नहीं लगती, ऐसे लोगों को खाना खाने के बाद जो देसी पान होता है उसमें चूना लगाकर थोड़ी सी सौंफ या लौंग या इलायची ऐसी चीज़ें डालकर चबा चबा कर उस पान को खाना उनके लिए ज़्यादा उत्तम हो सकता है। डिप्रेशन जैसी समस्याओं में पंचगव्य इस तरह के जो घी हैं उसे नाक में डालना या फिर तिल का तेल विशेष रूप से नाक में दो दो बूंद डालना चाहिए, जिससे कि जो दिमागी समस्याएं हैं, डिप्रेशन है, उससे आप बच सके। तो वात कफ प्रकृति वाली कुछ इस तरह के उपाय करेंगे तो उनकी जो शारीरिक और मानसिक समस्याएं हैं उनमें उन्हें आराम मिलेगा। आप वात और कफ के बारे में और क्या जानकारी चाहते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम इस टॉपिक से जुड़े आगे और भी कई वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।